For more such and updates, click the red button and hit the bell icon to never miss any video from HSB News. और ना ही अब वो IPL 2018 में खेल पाएंगे। बता दें कि IPL 2018 में मिचेल स्टॉक को KKR की टीम ने 9 करोड 40 लाक रुपए में खरीदा था। KKR की गेनबाजी काफी हद तक स्टॉक की कंधो पर टिकी हुई थी लेकर अब उनके बाहर हो जाने से टीम को बड़ा जटका लगा है। मिचेल स्टॉक से पहले टीम के दूसरे अनुभवी गेनबाज मिचेल जॉनसन को भी सिर पर चोट लगी थी और उनका खेलना भी इस सीजन मुश्किल भरा लग रहा है।